Good morning all. Welcome to Learners Academy. So yesterday we completed the introductory part of the exercise 6.3, 6.3 है ना? Okay. The topic name is equation of tangents and normals. Equations of tangents and normals and its related topics जितने भी हैं वो सारे इसमें कवर हो रहे हैं। और हमने वन टू एक तो इंट्रोडक्शन भी कल हो गया and then one to six questions भी इसमें कवर हो गए। होपफुली कोई डाउट नहीं है। अभी तक तो केवल स्लोप ही स्लोप स्लोप ही स्लोप निकलवा रहा है, तो कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए ना। क्या मूल मंत्र क्या याद रखना है इस एक्सरसाइज के लिए? Slope of the tangent equal to derivative of the curve. Slope of the tangent equal to derivative of the curve. करीब करीब अब जैसा अभी तो स्लोप ही पूछ रहा है, आगे जो भी क्वेश्चन पूछेगा, जो भी सबसे पहला काम करना ही है कि ये पूरे क्वेश्चंस में कर्व की इक्वेशन को डिफरेंशिएट करना है और स्लोप ऑफ द टेंजेंट निकालना है। आगे का काम चलेगा ही क्योंकि चैप्टर का नाम क्या है? एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स। तो डिफरेंशिएशन तो होगा, किसका होगा? कर्व की इक्वेशन पर। तो कर्व की इक्वेशन उठाओ सीधे, जहाँ भी कर्व की इक्वेशन दिखे उसको उठाओ, उसको डिफरेंशिएट करो। तो सबसे पहला काम है कोई भी क्वेश्चन का, करीब करीब। चलो question number one to six तो हमने कर लिया, one to seven, seven question पे आ जाओ। Next question number seventh is find the points. अब देखो पॉइंट्स जहाँ पर भी लिखा हुआ रहा है तो आप डाउट करना कि एक से ज्यादा पॉइंट हो सकते हैं। There can be single point और more than one point as well at which वो पॉइंट्स निकालो जिस पर टेंजेंट अगर बनाई जाए, इस कर्व के ऊपर टेंजेंट बनाई जाए। अब इस कर्व के ऊपर बहुत सारे पॉइंट्स पे टेंजेंट बन सकती है। आप वो पॉइंट निकालो जहाँ पर अगर जब मैं टेंजेंट बनाऊँगा तो वो टेंजेंट जो है एक्स एक्सिस के पैरेलल बनेगी। ओके, समझ गए? क्वेश्चन समझ में आया? इस पॉइंट पे यानी कि वो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट निकालो जहाँ पर अपन टेंजेंट बनाते हैं, उस पॉइंट को अपन पॉइंट ना बोल के पॉइंट्स ऑफ कॉन्टेक्ट भी बोल सकते हैं ना। तो कहने का मतलब है वो पॉइंट्स ऑफ कॉन्टेक्ट निकालो। अब पॉइंट्स ऑफ कॉन्टेक्ट भी बहुत सारे हैं और हर एक पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे एक एक एक, एक टेंजेंट है, लेकिन उनमें से वो सारी टेंजेंट्स पिक करो जो कि एक्स एक्सिस से पैरेलल बने। वो एक्स एक्सिस से पैरेलल बनने वाली टेंजेंट किस किस पॉइंट पे बनी, वो पॉइंट्स ऑफ कॉन्टेक्ट बताओ। एक भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल मैं इसका एक रफ फिगर तैयार करूँ तो let's say this is the two D plane, ठीक है। मान लो कैसा भी कोई एक कर्व है ऐसा है ना, तो देखो यहाँ पे इस पॉइंट पे जब टेंजेंट बनेगी तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस बनेगी, इस पॉइंट पे बनेगी तो भी बन सकती है, इस पे भी बन सकती है। तो बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे हो सकते हैं जहाँ पे जब मैं टेंजेंट बनाऊँ तो वो एक्स एक्सिस के पैरेलल बने। तो ये पॉइंट बताओ, जैसे इस पॉइंट पे बनी सर, इस पॉइंट पे बनी, इस पॉइंट पे, है ना? तो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट निकाल के बताना, ठीक है, समझ आया? चलो कैसे स्टार्ट करूँगा, मैंने क्या कहा, सबसे एक ही मूल मंत्र है, कर्व उठाओ उसको डिफरेंशिएट करो, तो सबसे पहला काम है, ठीक है। जैसे अभी आज का पहला क्वेश्चन है तो थोड़े स्टेप्स लिख देते हैं। हियर द, ये तो करीब करीब हर एक क्वेश्चन का पहला स्टेप होगा कि equation of the curve is given as this, differentiating both side with respect to, therefore the slope of the tangent is this. Okay, here the equation of the curve is given as, so equation of the curve is given as, उसको मैं कर देता हूँ ब्रैकेट। पहला काम, ठीक है, पहला काम ये इक्वेशन ऑफ द कर्व लिख देना। उसके बाद differentiating both sides with respect to, differentiating both sides with respect to x, we get, so यहाँ से क्या लिख दूँगा मैं इसको, dy by dx is equal to, बोलो, हम्म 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 माइनस टेन। ओके, अब ये तो डेरिवेटिव आया है, लेकिन डेरिवेटिव जो आया है वो उस पॉइंट पे जहाँ पे अपने को स्लोप ऑफ द टेंजेंट चाहिए उस पॉइंट पे निकालना पड़ेगा ना। ये तो एक जनरल डेरिवेटिव है, ये तो ये तो खुद एक फंक्शन ऑफ एक्स की तरह दिखाई दे रहा है ना। अब उस पॉइंट पे वो पॉइंट ही सर तो चाहिए हमको, तो जब पॉइंट गिवन होता है तो as it is put up कर देते हैं, जब पूछा जाता है तो उसको अज्यूम करते हैं। क्या अज्यूम करते हैं? एक्स जीरो वाई जीरो। तो अब मैं यही derivative x zero y zero पे निकालने वाला हूँ। अगर किसी किसी बुक्स में किसी के सॉल्यूशन में एक्स वन वाई वन भी माना जाता है, तो जिसमें आप कंफर्टेबल हो आप चाहो तो एक्स वन वाई वन मान सकते हो उसको, और नहीं तो आप एक्स जीरो वाई जीरो भी मान सकते हो, ठीक है। So now now slope of tangent to the given curve, to the given curve at at the point of contact, at the, अच्छा इससे पहले एक लाइन लिखनी पड़ेगी, let the point of contact be x zero y zero ना, let the point of contact be, जब पूछे तो उसको अज्यूम करो, जब गिवन हो तो सीधे ही रख दो, समझ गए। और जब जब अज्यूम करेंगे तो कैसे अज्यूम करेंगे, या तो एक्स जीरो वाई जीरो या फिर एक्स वन वाई वन, जो जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो, है ना। So now slope of tangent to the given curve at the point of contact, क्योंकि मैं लिख रहा हूँ at the point of contact तो गिवन थोड़ी ना है, कहाँ से मिला, तो मैंने पहले अज्यूम कर लिया at the point of contact x zero x zero y zero is given by, is given by, तो इस स्लोप को मैं लिख देता हूँ एम। अब देखो दो चीजें हैं इस पूरे एक्सरसाइज में, slope of tangent, slope of normal, तो कंफ्यूजन ना हो। वैसे तो देखो इस क्वेश्चन में नॉर्मल का कहीं जिक्र नहीं है तो हम एम भी लिख सकते हैं, but to be safer side, to be on the safer side हम क्या करेंगे, एम टी लगाएँगे। एम टी मतलब slope of tangent, M N मतलब स्लोप ऑफ नॉर्मल। एक बिल्कुल फिक्स नोटेशन याद हो गया ना, M T is equals to क्या होता है, d y by d x at the point of contact, क्या माना हमने, एक्स जीरो वाई जीरो, X zero Y zero इसको निकालूँगा, यानी कि वहाँ पे जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ एक्स ज़ीरो जहाँ जहाँ वाई है वहाँ वाई ज़ीरो तो वाई तो है ही नहीं। तो क्या हो जाएगा ये थ्री एक्स ज़ीरो का square minus six x zero minus nine. ये मेरा फाइनली स्लोप ऑफ़ टेंजेंट आ चुका है at x zero y zero. अब उसने क्या कहा था कि ये जो टेंजेंट बनेगा ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस बनेगा। तो टेंजेंट एक लाइन होती है, तो जो line parallel to x axis बने उसके क्या उसके क्या रूल्स, मतलब एक तरीके से उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हमने सीखी थी कि जो उनके स्लोप ना, वो तो दो लाइंस अगर पैरेलल हों, अगर दो लाइंस पैरेलल हो तो उनका स्लोप इक्वल होता है। यहाँ पे तो एक ही लाइन है, वो लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो उसके स्लोप के बारे में क्या ख्याल है, क्या होता है, कैसा होता है उसका स्लोप? हम्म, जो लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल है उसका स्लोप क्या होगा? स्लोप कैसे निकालते हैं? वो तो टेन थीटा होता है, तो निकाल लो। जो line parallel to x axis हो वो एक्स एक्सिस का कितने डिग्री का एंगल बनाएगी? ज़ीरो, तो उसका स्लोप निकालो। टेन ज़ीरो क्या होता है? ज़ीरो। तो स्लोप ऑफ़ टेंजेंट क्या आ जाएगा? ज़ीरो। तो जो लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल है उसका स्लोप ज़ीरो, और जो लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल है उसका स्लोप, कल इंट्रोडक्शन में लास्ट में जाते जाते नहीं बताया था, जो लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल है उसका स्लोप और जो लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल उसका slope infinite, tan ninety, tan ninety infinite, tan tan zero zero और टेन नाइनटी इनफाइनाइट। तो ये लाइन किसके पैरेलल है? एक्स एक्सिस के पैरेलल, तो इसका स्लोप क्या हो जाएगा? ज़ीरो। हमने जो स्लोप निकाला है उसको ज़ीरो के इक्वेट कर दो, क्योंकि ये लाइन किसके पैरेलल है? एक्स एक्सिस के पैरेलल। हाँ, हमने जो स्लोप निकाला है उस स्लोप को ज़ीरो के इक्वेट कर दो। क्यों? क्योंकि ये टेंजेंट जो है एक्स एक्सिस के पैरेलल है। ठीक है, हमने अभी स्लोप कैसे निकाला? डिफरेंशिएशन वाले तरीके से। अब दूसरी बार स्लोप कैसे निकाल रहे हैं? डायरेक्ट गिवन इंफॉर्मेशन से कि लाइन जो है एक्स एक्सिस के पैरेलल, फिर दोनों स्लोप को कर दो इक्वेट। ठीक है, क्या लाइन लिखेंगे अब हम? Now it is given that, now it is given that the tangent, the tangent, tangent क्या गया, एसपी लगा देता हूँ क्योंकि एक से ज्यादा टेंजेंट भी हो सकती है ये, टेंजेंट या tangents are parallel to x axis, are parallel to x axis. तो अभी अंडरस्टूड सी बातें कहीं मेंशन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास की बातें इलेवंथ में तो मेंशन करते हैं कि we know that the lines which are parallel to x axis has the slope zero, पर अभी मेंशन करने की जरूरत नहीं है। The tangents are parallel to x axis, so simply हम इसका रिजल्ट लिखेंगे। सो इससे क्या होगा कि हमारा जो, हमने जो स्लोप निकाला है एम टी, वो होगा ज़ीरो। ठीक है, और अगर पैरेलल टू वाई एक्सिस होता तो वो M T equal to infinity यानी वन बाय ज़ीरो होता। ठीक है, यहाँ से एम टी की जो हमने वैल्यू निकाली, और देखो दैट इज़ क्या लगाई हमने थ्री, ये एक्स ज़ीरो मुझे बड़ा हेक्टिक लग रहा है, अगले बार से मैं एक्स वन लूँगा, ठीक है ना।
बाकी अपन जो चाहे वो ले सकते हैं। Six zero minus nine equal to zero ठीक है तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका आप जानते हो, पहले तो पूरी इक्वेशन को थ्री से डिवाइड कर दो आप तो it is like x zero का square minus two x zero minus three is equal to zero. ठीक है तो बताओ दो वो कर दो फैक्टराइज दो नंबर जिनका प्रोडक्ट माइनस थ्री और सम माइनस टू आता हो और प्रोडक्ट माइनस थ्री आता हो तो minus three into one minus three plus one ही होता है। तो जो नंबर आया उसका उल्टा साइन कर दें तो वही वही एक्स की वैल्यू होती है है ना? वही तो रूट्स होते हैं। तो एक्स ज़ीरो क्या नंबर निकाला अपन ने? माइनस थ्री और प्लस वन तो क्या हो जाएगा? प्लस थ्री और माइनस वन तो ये तो आ गई हमारी एक्स ज़ीरो की वैल्यू। क्वेश्चन क्या था? पॉइंट्स निकालो। तो पॉइंट्स का एक्स कोऑर्डिनेट्स यानी दो पॉइंट्स निकल रहे हैं। तो उन जो भी वो पॉइंट्स निकल रहे हैं उनके एक्स कोऑर्डिनेट्स तो आ चुके हैं, वाई कोऑर्डिनेट भी निकालने पड़ेंगे। तो हम क्या करेंगे, इन एक्स ज़ीरो की वैल्यू वहाँ डालेंगे जहाँ पर जिसकी मतलब उसकी इक्वेशन में डालेंगे जिस पर ये लाई कर रहे हैं। तो जब अपन ने कर्व बनाया और ये टेंजेंट बनाया तो ये पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट किस किस पे लाई कर रहा है? टेंजेंट पे और कर्व पे, जिसकी इक्वेशन गिवन है। टेंजेंट की तो गिवन ही नहीं है, किसकी गिवन है? कर्व की गिवन है। तो हम कर्व की इक्वेशन में इसको पुट अप कर देंगे। लेट से टेंजेंट की इक्वेशन गिवन है तो टेंजेंट में पुट अप कर देते। लेट से दोनों की गिवन होती तो दोनों में पुट अप करते और फिर कॉमन पॉइंट निकालते। तो दोनों की इक्वेशन गिवन हो तो काम ज्यादा है, उस जगह अपने को दोनों में पुटअप करना है। और करीब करीब सारे क्वेश्चंस अब कुछ कुछ एक क्वेश्चंस नेक्स्ट ऐसे ही हैं जिसमें पॉइंट्स निकालने के लिए हमको यही काम करना पड़ेगा, इक्वेट करना पड़ेगा, उससे या तो एक्स कोऑर्डिनेट निकलेगा या वाई कोऑर्डिनेट निकलेगा, फिर उसको कर्व की इक्वेशन टेंजेंट जिसमें जो भी चीज गिवन है उसमें पुटअप करेंगे। ठीक है, तो एक लाइन लिखेंगे हम इसके आगे। Now the point of contact या points of contact, points of contact जो कि हमने माने थे x zero y zero, lie on the curve, lie on the curve, lie on the given curve. So it must satisfy, या they must, दो दो हैं तो they must satisfy the equation of the given curve. So putting, putting x comma y equal to x0 comma y0 in the equation of the curve, we get the equation of the curve we get. ठीक है, so equation of the curve क्या थी, कौन सा क्वेश्चन कह रहे हैं, सेवन था ना, यही थी एक्स क्यूब वाले। तो y की जगह तो y zero, x की जगह x zero का क्यूब है, माइनस थ्री एक्स ज़ीरो का स्क्वायर है, माइनस नाइन एक्स ज़ीरो है, प्लस सेवन। अब इसमें क्या करूँगा, एक्स ज़ीरो की वैल्यू तो आ गई ना मेरे पास दो, वो दोनों वैल्यू पुट अप कर दूँगा तो वाई ज़ीरो की आ जाएगी, वही मेरे पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट होंगे। ठीक है, सो एक्स ज़ीरो की दो वैल्यूज कौन कौन सी निकाली आपने, थ्री और माइनस वन। एक बार तो रखो थ्री, तो थ्री रख देता हूँ मैं, थ्री का cube minus three into three का square minus nine into three plus seven, और लगाओ, और दूसरी माइनस वन का cube minus three into minus one का square minus nine into minus one plus का सेवन। सॉल्व करो। सो थ्री का क्यूब, ये तो थ्री का क्यूब ही हो गया ना, कट गए तो दोनों, समझे भाई, ये तो three cube minus three cube cut गए। नाइन थ्री या twenty seven, minus twenty seven plus seven minus twenty, और इधर आ जाओ, इसको सॉल्व करो। सो खोलना अनुष्का, माइनस वन आराम से, minus one minus three plus nine plus seven. So it's like minus one minus three is minus four, nine plus seven sixteen minus four is twelve. ठीक है, तो वाई जीरो की भी दो वैल्यूज आ गई। अब एक्स जीरो की कौन सी वैल्यू के साथ वाई जीरो की कौन सी वैल्यू आई वो मैच कर लो, वही हमारे पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट है ना। So the required points of contact are, required की चीज क्या थी वो लास्ट में हमेशा कंक्लूजन लिखना है। क्या रिक्वायर्ड चीज थी, पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट है ना। Hence the required points of contact are, हमने माने थे एक्स जीरो, हमने अज्यूम क्या किए थे एक्स जीरो वाई जीरो, तो is equal to x zero जब हमने थ्री रखा तो वाई जीरो आया minus twenty, and x zero जब हमने माइनस वन रखा तो ट्वेल्व। दैट मीन्स उस कर्व पे दो पॉइंट्स ऐसे हैं जहां पे टेंजेंट बनाएंगे तो एक्स एक्सिस के पैरेलल बनेगी, वो दो पॉइंट ये है। अब इससे फर्दर आगे का क्वेश्चन बन जाता है कि वो जो दो टेंजेंट्स बनी उनकी इक्वेशन भी बताओ, यानी इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। अभी तक आप नोटिस किए इस एक्सरसाइज में सातवां क्वेश्चन चल रहा है, लेकिन एक अभी तक किसी भी क्वेश्चन में टेंजेंट एंड नॉर्मल की इक्वेशन नहीं बनाई हमने, जबकि टॉपिक का नाम क्या है, equation of tangent and normal. अभी तक केवल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकाल रहे हैं या स्लोप निकाल रहे हैं। अभी स्लोप और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की मदद से फिर इक्वेशन बनाएंगे। क्या तरीका होता है, y minus y zero equal to slope into x minus x zero. तो point of contact x zero y zero जैसे निकाल लिया हमने, स्लोप हमने पहले ही निकाल लिया, तो इन दोनों की मदद से अब इक्वेशन भी बनानी पड़ सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में वो और भी लेंथी क्वेश्चन हो जाएगा, इसके आगे का काम भी हो सकता है। ठीक है, फर्दर इक्वेशन ऑफ नॉर्मल भी पूछ ले। क्वेश्चन तो इक्वेशन मतलब टेंजेंट से रिलेटेड था, लेकिन फाइनल कंक्लूजन में आपसे दोनों पूछ लिया। अब इस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे इक्वेशन ऑफ टेंजेंट भी बनाओ, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल भी बनाओ, तो सारे काम मिल सकते हैं। चलें अब नेक्स्ट क्वेश्चन से एक तो स्टेप से स्किप करेंगे छोटे मोटे, कोई अलग बात होगी तो लिखेंगे, और एक्स वन वाई वन लेते हैं फॉर गॉड से ना, एक्स जीरो वाई जीरो काफी इरिटेटिंग है। चलो नेक्स्ट, Find a point on the curve. एक कर्व है हमारे पास y equal to x minus two का whole square. Can you see the curve? पहली लाइन वही हो जाएगी, here the equation of the curve is given as this, और दूसरी लाइन हो जाएगी differentiating both sides with respect to x, we get dy by dx. दो स्टेप्स तो ये फिक्स है हर इक्वेशन में, करो two into x minus two, that's it. आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन में, पढ़ा भी नहीं है लेकिन इतना तो होगा ही होगा, है ना, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव चैप्टर है। अब इस कर्व पे वो पॉइंट्स बत एक ही पॉइंट ही देखो, फाइंड अ पॉइंट, तो हिंट पकड़ा करो, एक ही निकलेगा आपकी बार। देखो लीनियर बनाना, लीनियर बना तो इक्वल टू किसी से भी इक्वेट करो उसको, एक्स की एक ही वैल्यू आएगी, ठीक है। चलो एट विच ऐसा पॉइंट बताओ इस कर्व पे जहाँ पे जब मैं टेंजेंट बनाता हूँ तो वो पैरेलल होता है एक कोड के, एक कोड के, और वो कोड इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट किया। अब कोड क्या होता है? कर्व पर लाए होने वाले दो पॉइंट को कनेक्ट करने वाली लाइन सेगमेंट। ये सर्किल में कोड बनाते थे अपन, सर्किल पे लाए होने वाले दो पॉइंट को कनेक्ट करने वाली लाइन सेगमेंट कोड होती थी, जिसको हिंदी में हम जीवा बोलते हैं, है ना। तो अभी कर्व है, अभी सर्कल तो है नहीं, तो कर्व तो थोड़ा सा इमेजिन कर लो। वैसे ये केवल आपकी मैं पर्सनल अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ, बाकी कर्व की इक्वेशन मतलब ये डायग्राम वायग्राम बनाने की एज सच कोई नीड नहीं है यहाँ पे, है ना। देखो सपोज करो ये कर्व बना दिया मैंने, इस पॉइंट पे मान लो टेंजेंट खींच दिया हमने लाइक दिस, तो ये टेंजेंट एक कोड से पैरेलल है, कोड से पैरेलल है। तो लेट्स से कि वो कोड है ये, इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट करने वाला कोड बनाओ, इससे पैरेलल बन गई। ये तो है कोड, वो है टेंजेंट। टेंजेंट क्या होता है? जो एक पॉइंट पे छू के निकलता है। कोड क्या होता है? एक ऐसी लाइन सेगमेंट होती है जो ऑन the curve लाए होने वाले दो पॉइंट्स को कनेक्ट करती है। तो ये टेंजेंट इस कोड से पैरेलल है, ठीक है। तो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट आपको बताना है। जब पूछे तो हम क्या मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं? Point of contact X one Y one मान लेंगे, ठीक है। वैसे एक्स जीरो वाई जीरो मान सकते हैं, एक्स वन वाई वन मान लिए, ठीक है, ठीक है। और कर्व की इक्वेशन भी गिवन है, उससे हमने डी वाई बाई डी, तो डी वाई बाई डी जैसे ही निकले तो उस डी वाई बाई डी को पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे निकालो। गिवन हो तो डायरेक्ट रख दो, नहीं तो अज्यूम जो एक्स वन वाई वन है उस पर निकालो, है ना। तो स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या आ गई? शॉर्ट में चल रहा हूँ मैं, सारे स्टेप्स पिछले क्वेश्चन की तरह रिपीट हो जाएँगे। स्लोप ऑफ टेंजेंट जिसको हम एम टी कह सकते हैं, क्या हो जाएगी? D Y by D X at the point of contact. Point of contact हमने क्या माना? X one comma Y one is equal to क्या हो जाएगा? टू इंटू वाई तो है नहीं पुटअप करने के लिए, two into x one minus two, यहाँ तो कोई डाउट नहीं। अब ये तो है इस टेंजेंट का स्लोप, ये इससे पैरेलल है, तो पिछली बार तो क्या एक्स एक्सिस से पैरेलल था तो जीरो रख दिया, इस बार ये एक्स एक्सिस थोड़ी ना है, ये तो दूसरी एक लाइन है। तो अब क्या कॉन्सेप्ट लगाएँगे? दो लाइन पैरेलल है तो उनका स्लोप इक्वल है, तो इसका स्लोप निकल गया, उसका चाहिए, उसका चाहिए तो निकालो कैसे, उसके दो पॉइंट से गिवन है, तो किसी भी लाइन जो दो पॉइंट से पास हो रही है उसका स्लोप कैसे निकालते हैं? Y two minus Y one divide by X two minus ये दो पॉइंट कौन कौन से गिवन है? Two comma zero तो इन शॉर्ट बेटा पुरानी सारी नॉलेज काम आती है ना? टू कॉमा ज़ीरो और फोर कॉमा फोर। अब कोई ऐसे तो ना कह सकता है कि सर ये तो फॉर्मूला हमने पढ़ाया ही नहीं आपने इस टॉपिक में कि अगर एक लाइन दो पॉइंट से पास हो तो उसका स्लोप ऐसे निकालेंगे। तो ये तो इलेवेंथ क्लास का कॉन्सेप्ट है, बहुत सारी चीजें नहीं पढ़ाएँगे, तो सारी चीज पुरानी तो काम आएगी, है ना? तो now now slope of the chord, ये तो टेंजेंट था, अब slope of chord passing through, passing through two points, two given points, given नहीं है ना, टू गिवन पॉइंट्स क्या है दो given points, two comma zero and four comma four is given by, is given by, तो इसके स्लोप को हम रख देते हैं M C, C for chord, okay. तो ये कैसे निकालेंगे अपन, फॉर्मूला है वाई टू, अब फॉर्मूला मत लिखना, वैसे तो लिख सकते हो लेकिन फिर हमने वाई वन अज्यूम किया हुआ है, तो Y two minus Y one, फिर कंफ्यूजन होगा वाई वन कौन सा वाला। अब सीधे ही निकालो ना, क्योंकि इलेवंथ क्लास में होते तो फॉर्मूला वार्मूला लिखते हैं, अभी क्या फॉर्मूला लिखना, सीधे ही करो Y two minus Y one यानी four minus zero divided by four minus two, ऐसे करेंगे, four minus zero divide by four minus two, तो four by two that is two, okay done. अब नाउ ये दोनों पैरेलल हैं, है ना, now tangent is parallel to chord, fine, पूरी लाइन लिख देना, मैंने शॉर्ट में लिख दिया, tangent, the given tangent is parallel, it is given that the tangent is parallel to the chord, so इन दोनों के स्लोप्स हो जाएँगे equal, M T equal to M C, that is what was M T to x one minus two, what was M C two, okay, so two से टू कटा, क्या बचा यहाँ पे, वन बचा, ना कि जीरो, ओके, इम्प्लाइज तो x one equal to one और माइनस टू उधर आ जाएगा तो वन प्लस टू यानी कि थ्री, तो एक्स वन थ्री निकला। हर बार आपको जैसे आप पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट अज्यूम करोगे और फिर बाद में निकालोगे तो पहले एक ही कोऑर्डिनेट मिलेगा, उसको कहीं ना कहीं पुटअप करके तो आपको देखना है पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट कहाँ कहाँ पे लाई कर रहा है, टेंजेंट पे और कर्व पे, कोड पे कहीं नहीं लाई कर रहा है ना। तो टेंजेंट और कर्व में से जिसकी इक्वेशन गिवन हो, टेंजेंट की तो गिवन ही नहीं है, किसकी गिवन है, कर्व। तो वही साथ जो पिछले इक्वेशन में हमने किया सारा तामजाम, वही लाइंस लिखेंगे क्या, now the point of contact lies on the curve, so it must satisfy the equation of the curve, putting this in the equation of the curve. पहले अज्यूम भी करना पड़ेगा, let the point of tangent, point of contact be x1 y, वो सारे स्टेप्स लिखेंगे, ठीक है। चलिए, तो इक्वेशन ऑफ द कर्व क्या थी बताओ, जिसमें मैंने पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट रखा तो y zero equal to y one sir इस बार Y one equal to का होल स्क्वायर, एक्स वन की एक ही वैल्यू निकली है, थ्री माइनस टू का होल स्क्वायर यानी कि one. So the required point of contact x one comma y one is three comma one. एक ही आंसर है आपकी बार, है ना? समझ आया? ठीक है, चलें आगे। अभी तक भी टेंजेंट या नॉर्मली किसी की इक्वेशन नहीं बनाई, वही स्लोप और ये पैरेलल वगैरह। मेन पिछले दो क्वेश्चन से अपन पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकाल रहे हैं, उससे पहले छह क्वेश्चन में स्लोप निकाला था, अभी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकाल रहे हैं। ठीक है, चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। Find the point on the curve, अभी भी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकाल रहे हैं। टेंथ क्वेश्चन से एक्चुअली इक्वेशन निकलवाएगा, ठीक है, of all the lines having slope. चलो देखते हैं, वो टेंथ को बाद में देखेंगे, अभी जो चल रहा है उसी को देखेंगे, रीड आउट करते हैं। Question number nine is find the point on the curve. Again इस कर्व पे पॉइंट निकालो जहाँ पे टेंजेंट बनाए तो उस टेंजेंट की इक्वेशन ये बने। तो अब की बार दोनों की इक्वेशन की, इस कर्व पे ऐसा पॉइंट बनाओ, बताओ, है ना, जिस पर जब मैं टेंजेंट बनाऊँ तो टेंजेंट जो भी बने उसकी इक्वेशन ये हो। ठीक है, ज्योमेट्री के अंदर आपको कह दे टेंजेंट ये रही तो थोड़ा ना उठा के देगा, उसकी इक्वेशन देगा। ज्योमेट्री के अंदर lines are represented by their equations. तो टेंजेंट इस क्या लिखा हुआ है, at which the tangent is this, तो यानी कि ये टेंजेंट क्या है, ये टेंजेंट थोड़ा ना दिख रही है, ये टेंजेंट की इक्वेशन है। तो हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे इसको, तो हम क्या करेंगे, पहला काम तो वही, पहले तो given curve, differentiation, point of contact given है क्या, ये चेक करो, नहीं है तो हम मान लेंगे एक्स वन वाई वन। भाई दो तीन चीजें तो फिक्स है। पहला स्टेप गिवन कर्व की इक्वेशन लिखना, दूसरा स्टेप डिफरेंशिएट करना, तीसरा step point of contact given है तो वो पुटअप करो, नहीं गिवन है तो हमारा माना हुआ X one Y one put up करो। तीन स्टेप्स तो कॉमन है सब में। Let the point of contact भी एक्स वन वाई वन मान के और हमारा पुटअप करो। ठीक है, तो चलो वहाँ तक तो चलते हैं। तो गिवन कर्व की इक्वेशन है ये, इसको डिफरेंशिएट करेंगे both sides with respect to x, d y by d x equal to, बोलो क्या है, हम्म, बस दैट्स इट। अब उसके बाद पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट गिवन ही नहीं है, वही तो पूछा है, है ना, पूछा है नहीं पूछा है, बस आप ये चेक करो गिवन है क्या, नहीं गिवन है तो हम क्या कहेंगे, let the point of contact be x one y one. So वहाँ से slope of tangent, slope of tangent जिसको अपन एम टी से डिनोट कराते हैं, that is M T equal to क्या फॉर्मूला है, d y by d x at the point of contact, जो कि हमने क्या माना x one comma y one, so that is equal to three x one का स्क्वायर माइनस इलेवन। ये हमारा स्लोप ऑफ टेंजेंट आ गया at x one y one. यहाँ तो कोई डाउट नहीं है। अब जब पैरेलल टू एक्स एक्सिस था तो ज़ीरो के इक्वेट कर दिया। जब पैरेलल टू सम कोड था तो उसकी स्लोप से इक्वेट कर दिया। अब किससे इक्वेट करूँ? सोचो। क्योंकि देखो बेटा, हर क्वेश्चन डिफरेंट आएगा। आप ये मान के चलना, इस वाले एक्सरसाइज में पर्टिकुलरली सारे क्वेश्चन सत्ताईस, छब्बीस, सत्ताईस क्वेश्चन सारे कर लेंगे तो भी उनमें से ना आगे कोई अट्ठाईसवां क्वेश्चन आ जाए। ये कॉन्सेप्ट बेस्ड एक्सरसाइज है है ना? मतलब फुल ऑफ़ सरप्राइज़ है। अगला सरप्राइज़ क्या होगा मैं भी नहीं जानता। तो आप सोचो कि अब इस स्लोप के साथ ऐसा क्या करूँ ताकि मुझे दी हुई चीज़ पता चल जाए। इस स्लोप को इक्वेट किससे करूँ? ना तो ज़ीरो से कर सकता हूँ क्योंकि एक्स एक्सिस से पैरेलल गिवन है, ना इन्फिनिटी से इक्वेट करूँ ताकि वाई एक्सिस से पैरेलल हो, ना कोई और लाइन गिवन हो जिसकी जिसके स्लोप से इक्वेट कर दूँ, दोनों पैरेलल होती तो। अब गिवन क्या है? दूसरी चीज़ क्या गिवन है? टेंजेंट का स्लोप है और टेंजेंट की इक्वेशन है और ये टेंजेंट का स्लोप है। अभी तक उस इक्वेशन का इस्तेमाल नहीं किया। उस टेंजेंट की इक्वेशन जो गिवन है, वहाँ से भी तो उस टेंजेंट का स्लोप आ सकता है। किसी लाइन की इक्वेशन गिवन हो तो उसका स्लोप कैसे निकालते हैं? किसी लाइन की इक्वेशन गिवन हो, समथिंग का x plus something y plus zero जो भी है, स्टैंडर्ड फॉर्म जो भी फॉर्म गिवन हो, उस लाइन की इक्वेशन से उसका स्लोप निकाल सकते हैं। कैसे सोचो? स्लोप गिवन हो तो इक्वेशन बना सकते हैं। तो इक्वेशन बनी बनाई है तो वहाँ से स्लोप निकाल सकते हैं क्या? और जो एक बार स्लोप निकल गया उसको इससे इक्वेट करेंगे। ये तो आप सबको समझ में आ रहा है कि सर एक बार तो स्लोप बता दो उसका क्या है। यस, किसी भी स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन को उसकी स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म से कंपेयर करके उसमें से उसका स्लोप निकाला जा सकता है। This is the logic. तो वहाँ से उसका स्लोप निकाल दूँगा, स्लोप निकाल के हमारे स्लोप से इक्वेट कर दूँगा और फिर वही पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट आ जाएगा, वही पूछा है। समझ गए? सो आप समझ गए आपको क्या करना है। क्या करना है अब अपने को इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट ही गिवन है ना। Now the equation of tangent is given as, या तो ये तरीका है कि स्लोप निकाल के वहाँ से भी स्लोप निकाल के स्लोप टू स्लोप इक्वेट कर दो, या फिर दूसरा तरीका क्या है, स्लोप आपने निकाल लिया, यहाँ से इक्वेशन ऑफ़ बनाओ और इक्वेशन को दी हुई इक्वेशन से इक्वेट करो। भाई इधर स्लोप है, इधर इक्वेशन है, या तो स्लोप टू स्लोप कंपैरिजन होगा या इक्वेशन टू इक्वेशन कंपैरिजन होगा। हमने क्या किया, स्लोप निकाल लिया, इक्वेशन में से भी स्लोप निकाल लिया, कंपेयर कर लिया, या फिर इक्वेशन को इक्वेशन ही रहने दो, हमने यहाँ पे स्लोप निकाला, इससे भी इक्वेशन बना दो, क्योंकि अगर स्लोप गिवन है तो पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट पे इक्वेशन बनाना जानते हैं, फिर equation to equation compare. Equation to equation compare करना थोड़ा हेक्टिक लग सकता है, मुश्किल लग सकता है, क्योंकि एक एक्सप्रेशन को एक एक्सप्रेशन से कंपेयर करना है, स्लोप टू स्लोप तो एक वैल्यू को वैल्यू से कंपेयर करना है, तो वो ज्यादा आसान है, बाकी कर हम वो भी सकते हैं। ठीक है, हो सकता है किसी ऐसे क्वेश्चन में जाओ और कोई चारा ना हो, ये भी करना पड़े। So the equation of tangent is given as, tell me whatever the equation is, और एम एक्स प्लस सी से कंपैरिजन होती हुई दे रखी है उसने जान करके एक्स माइनस इलेवन।
है ना? Comparing it with comparing the equation of tangent with the slope intercept form to find the slope the slope intercept form. तो chapter number ten of class eleventh इस एक्सरसाइज पर्टिकुलर के लिए बहुत क्योंकि उस, उस चैप्टर का नाम क्या है? स्ट्रेट लाइंस यहाँ पे टेंजेंट्स एंड नॉर्मल्स के बारे में डिस्कशन और इस एक्सरसाइज का नाम भी क्या है? स्ट्रेट लाइंस या टेंजेंट्स एंड नॉर्मल्स तो ये डायरेक्टली कनेक्ट होता है उस चैप्टर से, है ना? With the slope intercept form that is y equal to m x plus c इससे कंपेयर करूँगा। We get we get यहाँ से स्लोप जो आएगा we get m equal to compare करो सीधे सीधे वन यस अब मिल गया स्लोप हमारे उस स्लोप से इसको इक्वेट कर। ठीक है? ठीक है? That is now हमने जो स्लोप निकाला एम टी वो इस एम के बराबर होगा। तो एम टी हमने क्या निकाला? थ्री एक्स वन का स्क्वायर माइनस का इलेवन और इधर क्या है वन। तो इम्प्लाइज इधर चलते हैं थ्री एक्स वन का square equal to one plus eleven यानी ट्वेल्व थ्री से ये फोर टाइम्स कट गया तो एक्स वन की वैल्यू बोलो जरा टू या माइनस टू प्लस और माइनस टू दो आएँगे ना बेटा? क्वाड्रेटिक में हमेशा दो आएँगी, कभी भी नेगेटिव को इग्नोर मत करो, ठीक है? तो एक्स वन की वैल्यू प्लस और माइनस टू तो यहाँ से अगेन वाई वन की दो वैल्यू आ सकती है, अब वो पुट किसमें करूँ? हमेशा सवाल आखिरी में जाके यही बचता है कि इसको पुट किसमें करें। तो इसलिए बेटर होता है कि एक रफ फिगर बना ही लिया जाए, है ना? तो अब बना लो। देखो क्या है, एक कर्व है हमारे पास, ये वो, ये वाला वो कर्व है, उस कर्व पे हमने टेंजेंट बनाई, ये कर्व है, इस पे हमने टेंजेंट बनाई। तो जब हमने टेंजेंट बनाई तो वो किस पॉइंट पे बनी वो तो निकालना है, पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट तो निकालना है। We are required to find this point of contact. Given क्या है? इक्वेशन ऑफ़ कर्व गिवन है, इसकी इक्वेशन गिवन है ये वाली, और इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट भी गिवन है ये वाली। तो पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट तो दोनों पे लाया करता है। तो मैंने क्या कहा था, जिस जो गिवन है उसमें दोनों गिवन हो तो दोनों पे पुट अप करके देखना है। हो सकता है, देखो ऐसा भी हो सकता है कि ये कर्व आगे चल के ऐसे जा रहा हो, वहाँ पे भी कोई टेंजेंट बन रही हो, है ना, जो इसके पैरेलल हो, तो उसका स्लोप भी तो बना सकता है, लेकिन ये अलग पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट पे बन रही है, वो अलग पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट पे बन रही है, तो कुछ भी हो सकता है। तो हमको क्या करना है, हमको दोनों में पुटअप करके देखना है। हमको ये अज्यूम नहीं करना है कि एक्स वन एक में आ रहा है तो हम कर्व में पुटअप करके चल लेते हैं या टेंजेंट में पुटअप करके चल लेते हैं, नहीं, इधर भी डालना है इधर भी डालना है, फिर जो कॉमन पॉइंट है। ठीक है, चले नेक्स्ट पेज पे क्या क्या काम करना है अब आपको। एक्स वन की वैल्यू टू और माइनस टू इसमें भी पुटअप करके देखना है, उसमें पुटअप करके देखना, देखना है दोनों से कॉमन पॉइंट क्या है। तो स्टेप्स क्या लिखेंगे हम, now the point of contact, Point या पॉइंट्स दोनों हो सकते हैं, क्योंकि हिंट देखो पॉइंट का है उसने तो एक ही आएगा, यानी एक एलिमिनेट हो जाएगा। Points of contact that is क्या माना हमने, एक्स जीरो एक्स वन माना है। अब जब एक्स वन माना है तो एक्स जीरो की याद आ रही है। X one comma y one lie on the, पहले कर्व ले लें, lie on the curve, so it must satisfy the equation of the curve. So putting, so putting x comma y equal to x1 comma y1 in the equation of the curve, in the equation of the curve we get, we get, so what was the equation of the curve? Y equal to, तो y की जगह सीधे पुट अप कर देता हूँ, y1 equal to, फिर क्या था, x1 का cube minus eleven x one plus five. तो x1 की क्या वैल्यू निकाली आपने दोनों, टू और माइनस टू, तो टू रख दो पहले, तो two cube minus eleven into two plus five और लगाओ, और माइनस टू का, का cube minus eleven into minus two plus का five. So it's eight minus twenty two plus five and it's minus eight plus twenty two plus five. तो आठ और पाँच तेरह, तेरह में से बाईस गए सात और तो माइनस का नौ यहाँ से, और यहाँ पे बाईस और पाँच सत्ताईस में से आठ गए तो नाइनटीन। सो इस हिसाब से तो एक्स वन वाई वन मेरे ही आ रहे हैं ना। So, so x one y one is equal to क्या आएगा, जब एक्स वन आपने क्या लिया टू, तो वहाँ से वाई वन आया माइनस नाइन, और लगाओ, जब आपने एक्स वन माइनस टू लिया तो आया नाइनटीन। अब ये का यही पार्ट पूरा का पूरा रिपीट करना है, ये कि यही स्टेप्स लिखनी है दोबारा मैं, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ क्या। Again the points of contact that is x one y one also lie on the tangent. So putting, so it must satisfy the equation of the tangent as well. So putting x comma y equal to x1 y1 in, in the equation of tangent, we get, we get. So tell me what was the equation of tangent? y1 equal to x1 minus 11. अब यहाँ पे अगेन x1 की दो वैल्यूज, एक बार 2 माइनस 11, एक बार minus 2 minus 11. So it's minus 9 and it is minus 13. So यहाँ से x1 y1 क्या आया, यहाँ से x1 y1 क्या आया, जब हमने x1 2 रखा तो y1 क्या आया, minus nine, two comma minus nine, और जब हमने माइनस टू रखा, अब यहाँ से जो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट आया वो ये दोनों है, यहाँ से जब पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट है वो ये दोनों है तो कॉमन क्या है वो चेक करो, क्योंकि पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट वो होगा जो दोनों पे लाया करेगा, एक नहीं होगा। भाई उस कर्व पे दो पॉइंट्स ऐसे हो सकते हैं जहाँ पर स्लोप वो निकले, उस टेंजेंट पे भी दो पॉइंट, वो टेंजेंट भी दो ए, एक से ज़्यादा हो सकती है जो जिसका स्लोप वो हो, लेकिन अब वो कॉमन पॉइंट कौन सा है जहाँ पे टेंजेंट और कर्व टकराए और एक ही टेंजेंट वो हो, यूनिक टेंजेंट हो जहाँ पे स्लोप भी वो हो और वो कर्व पे भी लाया करती हो। समझ गए? तो क्या करूँगा मैं, आ, कौन सा है common point, hence hence the required common, common word लगा देना, common point of contact is is two comma minus. तो in short moral of the story क्या है कि अगर दो इक्वेशन गिवन है तो दोनों में पुटअप करना है। अभी अगर अपन जल्दीबाजी में कर्व में पुटअप कर देते तो दो आंसर ही निकाल लेते, जल्दीबाजी में हम टेंजेंट में पुटअप कर लेते तो दो आंसर ही निकाल लेते, दोनों ही गलत होता। ठीक है, सो होपफुली हमको एक ही चीज गिवन हो जिसमें पुटअप करना हो, दो चीजें ना गिवन हो, नहीं तो हमारा काम थोड़ा सा ज्यादा है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन में इसको कर देते हैं डिलीट। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ये लो, अब आपकी बार इक्वेशन बनानी है। ठीक है, find the equation of all lines, जितनी भी लाइंस हो उन सबकी इक्वेशन बनाओ, ज्यादा ज्यादा दो ही मिलेंगी, है ना, जिनका स्लोप तो होता हो ये, और जो इस कर्व पे टेंजेंट का काम करते हैं। अब डायरेक्ट क्वेश्चन है ये कि इस कर्व पे बनने वाली टेंजेंट्स की इक्वेशन बनाओ जिनका स्लोप माइनस वन होता हो। स्लोप गिवन है ना, पॉइंट्स ऑफ कॉन्टेक्ट नहीं गिवन है लेकिन, है ना, find the equation of all lines having slope this. अच्छा, तो क्या करूँगा, यहाँ से भी स्लोप निकाल लूँगा, इसको इस स्लोप से इक्वेट कर दूँगा। इन वन टू सिक्स वाले इक्वेशन की रेंज के पहला काम तो वैसा ही है जो वन टू सिक्स में हमने किया। यहाँ से स्लोप निकाल के गिवन स्लोप से इक्वेट करके point of contact, point of contact आ गया, स्लोप आ गया, इक्वेशन बना लो। ठीक है, चलो तो करते हैं शॉर्ट में। सबसे पहला काम क्या होता है बेटा, सबसे पहला काम तो equation of the curve note करके dy by D x, और स्लोप क्या है उसका minus one. So here the equation of the curve is given as this. इसके आगे ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन लिख देना, बाकी इसका कोई सॉल्यूशन में कोई रोल नहीं है, बस इसलिए दे रखा है ताकि ये नॉट डिफाइंड ना बन जाए, ठीक है, या इनफाइनाइट ना बन जाए। तो y equal to one divide by x minus one, x is not equal to, differentiating both side with respect to x we get dy by dx is equals to बोलो x minus वन का होल स्क्वायर। क्यों? अच्छा क्वोशेंट रूल लगा रहे हो बेटा, वन बाय एक्स का डायरेक्ट याद रखो, कब तक क्वोशेंट रूल लगाओगे, minus one by x square, तो फिर x की जगह x माइनस वन है, तो minus one by x minus one का होल स्क्वायर, और चेन रूल से x माइनस वन का भी होगा लेकिन वो वन ही है तो लिखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आप क्वोशेंट रूल से निकालो, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कब तक निकालोगे, because आगे इंटीग्रल्स हमने सॉल्व किए हैं, अगर हम इतना छोटा डेरिवेटिव भी उससे निकालने लगेंगे तो it will take a lot of time. Dy by d x हो गया। अब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट गिवन नहीं है, नहीं है तो हमको अज्यूम करना पड़ेगा let the point of contact be, तो so slope of tangent, slope of tangent at the given, at the assumed point of contact, that is mt equal to क्या हो जाएगा dy by dx at x1 y1 मान ले, पहले लाइन लिख देना let the point of contact be x1 y1। बताओ क्या बनेगा, minus one by minus one by x one minus one का होल स्क्वायर। ओके, अब मैं क्या कहूंगा, एक लाइन लिखूंगा कि स्लोप ऑफ टेंजेंट हमको गिवन भी है ना, is equal to, is equal to किस, क्या गिवन था, माइनस वन, तो मैं इसको माइनस वन रख दूंगा और सामने डाल दूंगा गिवन, या फिर बिल्कुल और थोड़ा सा स्टैंडर्ड तरीके से चलें तो now slope of tangent is given है ना, now slope of tangent या टेंजेंट्स भी हो सकते हैं क्योंकि ऑल लाइंस का है उसने, is given as, is given as what, minus one, that is M T equal to minus one, और M T equal to minus one है तो वहां से पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट निकलने के आसार मिल गए आपको। क्या है M T, minus one by x one minus one का whole square equal to minus one, minus one minus one plus हो गए दोनों, तो एक्स वन माइनस वन का होल स्क्वायर क्या हो गया, वन हो गया, वन हो गया। ओके, तो यहाँ से स्क्वायर हटाओ, वहां रूट लगाओ, तो ये स्क्वायर हटाया, रूट लगाया, तो आंसर प्लस और माइनस वन। तो एक्स वन की दो वैल्यूज आई अगेन, एक बार तो प्लस वन में प्लस वन जोड़ो तो वन प्लस वन टू, और एक बार माइनस वन में प्लस वन जोड़ो जीरो। तो एक्स वन की दो values I, again point of contact lies on the curve, lies on the tangent, tangent की इक्वेशन गिवन नहीं है तो कर्व में ही डालनी है, कर्व की इक्वेशन में डाल देते हैं इसको हम। बोलो कर्व की इक्वेशन क्या बनेगी, y one equal to one divide by x one minus one. So x one की दो वैल्यूज हैं हमारे पास, वन डिवाइडेड बाय एक बार तो है टू माइनस वन और एक बार zero minus one. So it is one by one one, one it is minus one. So point of contact R, so point of contact x one y one जो हमने अज्यूम किए थे फाइनली आ गए। क्या है, एक तो टू कॉमा वन एंड दूसरा जीरो कॉमा माइनस वन। तो दो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, that means दो टेंजेंट बनेंगे, उन दोनों टेंजेंट की इक्वेशन चाहिए। स्लोप गिवन है, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट गिवन है, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। Now the एक पहली बार हम इस एक्सरसाइज में इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल रहे हैं, जो मेन टॉपिक था, है ना, अब तक गिवन थी या कुछ और होता। द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट या tangents to the given curve, To the given curve at the points of contact, at the points of contact, दो निकाले ना आपने, आर गिवन बाय, ठीक है। सो पहले तो स्टैंडर्ड फॉर्म लिख रहा हूं मैं, याद है? अभी वन माना है आपने, है ना? आपने वन माना है तो फिर वन ही लगाओ। इक्वल टू एम टी लिखो बाकायदा, जो माना है वो आपने slope of tangent M T लिखा है तो फिर एम टी, ठीक है। So this is the standard form. अब यहां से दो टेंजेंट्स बनेगी, इधर इधर दो बना दो, इम्प्लाइज तो y माइनस, क्या क्या पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट निकाले आपने, लिखे नहीं कि हमने यहाँ पे, टू वन और zero minus one, two one and zero minus one at the point of contact, ये लिख दिया ना। चलो सो एक बार तो पहले टू लगा दो, तो y minus two, what's the time, hello, हाँ जी ठीक है। सो y माइनस क्या था हमारे पास, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट क्या था ये, टू कॉमा वन और जीरो कॉमा माइनस वन, तो y minus two equal to, slope तो सेम है दोनों में, और स्लोप देखो अब स्लोप हमने भी निकाला है और स्लोप उसने भी गिवन है, अब दोनों सेम ही तो है, तो जो इजी लगे वो डालो ना, तो उसकी, उसके पास तो गिवन वैल्यू है, मेरे पास पूरा एक वो स्ट्रक्चर है, तो मैं स्ट्रक्चर क्यों डालूंगा, मैं गिवन वैल्यू डालूंगा। क्या स्लोप गिवन है बताओ, एम टी, देखो एक जगह लिखा भी M T equal to minus one, तो ये एम टी की वैल्यू सीधे माइनस वन डालेंगे हम, माइनस वन एक्स माइनस, तो क्या कौन सा पॉइंट ऑफ, अभी पहला वाला उठा रहे हैं ना, टू कॉमा वन, उल्टा कर दिया क्या, ओके हाँ इधर वन आएगा इधर टू आएगा, तो हो जाती है कई बार गलती, क्योंकि क्या है हमको पहले y वाला कोऑर्डिनेट लिखना है बाद में x वाला कोऑर्डिनेट, तो y माइनस वन और इधर हो जाएगा टू। अब बीच में और लगा देता हूं क्योंकि दो बना रहे हैं हम, ठीक है। अब इधर आ जाओ, सेकंड वाला केस आ जाओ, y minus again y one, तो y वन अब की बार माइनस वन, तो y minus minus one, M T तो सेम ही होगा माइनस वन और x माइनस जीरो, दोनों को सॉल्व कर दूं इसको और इसको, implies it's like minus one, minus one से मल्टीप्लाई करा है तो माइनस एक्स प्लस टू, और इधर आ जाओ y plus one equal to minus x. चलिए तो स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो x plus y minus one और माइनस टू यानी minus three equal to zero, ये हो गई एक इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। इधर x plus y plus one equal to zero, सही है। अच्छा एक हिंट है कि जब दो स्लोप दो टेंजेंट्स बने तो स्लोप तो दोनों का सेम है, स्लोप सेम है तो दोनों टेंजेंट्स एक दूसरे के पैरेलल होंगी। दोनों टेंजेंट्स एक दूसरे से पैरेलल होंगी तो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट के जो कोएफिशिएंट्स हैं वो प्रोपोर्शनल आएँगे। जैसे एक्स कोएफिशिएंट एक्स कोऑर्डिनेट का कोएफिशिएंट क्या है? वन इधर वन और इधर भी वन इधर भी वन इक्वल आने की चांसेस नहीं है मतलब हो भी सकता है इक्वल हो जाए, लेकिन प्रोपोर्शनल आएँगे। तो वन बाय वन वन होता है और वन बाय वन भी वन होता है। प्रोपोर्शनल हुआ ना? ये कांस्टेंट टर्म में ही डिफरेंस होगा, क्योंकि हमने टेंथ में क्या पढ़ा था कि अगर दो लाइंस पैरेलल हो तो x one by x two equal to y one by y two but not equal to a one by a two equal to b one by b two but not equal to c one by c two तो ये नॉट इक्वल टू आ रहा है, क्योंकि अगर ये दोनों भी इक्वल हो जाए तब तो ये तो कोइंसिडेंट लाइन्स हो गई, ये सेम लाइन हो जाएगी, फिर दो अलग अलग पैरेलल लाइन्स नहीं होगी। तो ये छोटी मोटी चीजें याद रखनी है हमको, अ, हमारा आंसर करेक्ट है या नहीं है हमको देखने में सहूलत होगी। ठीक है, next question, some questions will be given as homework, क्योंकि जो क्वेश्चन बिल्कुल सेम रेंज के दिखाई दे रहे हैं, वही सारी lines slope to tangent to the curve, वही सारी lines slope zero tangent to the curve, है ना। तो eleventh and twelfth are can be given as homework, but eleventh मुझे याद आ रहा है लास्ट ईयर किया था हमने, तो इसका आंसर देखना पीछे ऐसा आएगा, शायद एक टेंजेंट ही नहीं बनेगी यहाँ पे, देखो एक बार। अब ऐसा क्यों हुआ, देखो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट ही नहीं निकला होगा तो टेंजेंट भी नहीं बनी होगी। अब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट क्यों नहीं निकला होगा, सवाल ये है ना। तो मुझे बताओ मैं क्या करूँगा, D Y by D short में बताता हूँ, D Y by D x, ये काम करोगे आप, निकालो बाय का होल स्क्वायर, गिवन स्लोप से इक्वेट कर दोगे इक्वल्स टू टू, इसको सॉल्व करो तो इट्स लाइक क्रॉस मल्टीप्लाई, या टू को इधर ले आओ इसको उधर ले जाओ, तो एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर उधर चला गया और इधर क्या गया माइनस वन बाई, किसी का भी square minus one by two हो सकता है क्या, किसी भी चीज का स्क्वायर नेगेटिव आ सकता है क्या, नहीं आ सकता ना। बट अब ऐसे लाइन तो लिख सकते हैं भी किसी का, तो सॉल्व करो आगे आप तो, तो टू इधर से हटेगा तो उधर स्क्वायर रूट लग जाएगा, स्क्वायर रूट लग जाएगा तो ये एक कॉम्प्लेक्स नंबर बन गया, square root of minus thing क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, आयोटा वाला नंबर बन गया। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, प्लस और माइनस रूट में माइनस वन बाय टू और माइनस थ्री इधर आके plus three, which is not a real number, which is not a real number. तो एक्स जो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट जैसे आपने एक्स वन माना होगा तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट ही रियल नहीं है, तो वाई कोऑर्डिनेट भी रियल नहीं है। That means there is, there does not exist any real point of contact, real point of contact ही नहीं है तो रियल टेंजेंट भी नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से कंक्लूड करेंगे, इसमें बन जाएगा, सॉल्व करना है। ठीक है, एक थर्टीन और देखो, थर्टींथ क्या है, थर्टीन की इक्वेशन देख के कुछ याद आ रहा है? नहीं, वो तो ठीक है। ये कर्व कैसा कर्व है ये? Here the equation of the curve is given as this ellipse, very good. So x square by a square plus y square by b square, ठीक है ना। तो एक एलिप्स है मेरे पास, ठीक है, जिस पर टेंजेंट बनाना है। अब वो tangent parallel to x axis बनता है या पैरेलल टू वाई एक्सिस बनता है, तो वही घूम फिर के वही सारा काम। आ जाओ, d y by d x निकाल लूँ यहाँ से, कैसे निकालूँगा अब की बार y इक्वल टू कुछ ऐसा तो गिवन है नहीं, तो डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स, मतलब जैसा है वैसा वैसे डिफरेंशिएट करते जाओ। Differentiating both side with respect to x we get We get so करो, इसका करो एक्स स्क्वायर बाई नाइन का क्या हो जाएगा? टू एक्स नाइन इसका बोलो two y by sixteen into y का d y by d x equal to y one का ज़ीरो फाइन सो यहाँ से d y by d x की वैल्यू हो जाती है, बोलो ये पहले उधर भेजो minus two x by nine और ये पार्ट मल्टीप्लाई इधर नीचे डिवाइड होगा इसके डिवाइड होगा तो उसका रेसिप्रोकल मल्टीप्लाई करा दो सिक्सटीन बाय टू टू से टू कैंसिल आउट हुआ सो it's like और कुछ नहीं कट रहा minus sixteen x by nine y ये आया है मेरा स्लोप ऑफ़ टेंजेंट इस कर्व पे। पॉइंट ऑफ़ कॉन्टेक्ट मानने पड़ेंगे पॉइंट ही तो पूछें, जब पूछें तो मानने पड़ेंगे, क्या मान लें एक्स वन वाई वन तो एक्स वन वाई वन मानते ही स्लोप ऑफ़ टेंजेंट हो जाता है मेरा। सो स्लोप ऑफ़ टेंजेंट हो जाता है मेरा, जिसको अपन एम टी कह सकते हैं। That is M T equal to d y by d x क्या माना? पहले लिख देना let the point of contact be x one y one और ये एक्स वन वाई वन ही इस क्वेश्चन का रिक्वायर्ड थिंग है। So it's like minus sixteen x one by nine y one ठीक है डन यहाँ तक अब इस स्लोप को किससे इक्वेट करना है? अगला ये सोचना होता है। तो एक बार parallel to x axis x axis से पैरेलल तो किससे? ज़ीरो और वाई एक्सिस से पैरेलल तो इन्फिनिटी इन्फिनिटी को क्या लिखेंगे? One by zero very good ठीक है तो नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। क्या लिखूँगा मैं? Now it is given that the tangents are parallel to x axis so m t equal to zero और लगे आप दूसरा भी करते जाओ, है ना? Again it is given that the B part डाल देना tangents are parallel to y axis so m t equal to infinity equal to one by zero okay अब जो एम टी आपने निकाला है वो रख दो दोनों जगह। क्या निकाला है? दैट is minus minus का sixteen x one divided divide by देख लो nine y one nine y one तो एक बार इसको इक्वेट करूँगा ज़ीरो से, एक बार इसको सेम चीज़ को इक्वेट करूँगा वन बाय ज़ीरो से। वन बाय ज़ीरो से। सो, इसको ज़ीरो बाय वन लिख सकता हूँ उसको वन बाय ज़ीरो। तो दोनों को जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से ये वाई वन वाला कट जाएगा और एक्स वन वाली चीज़ रह जाएगी minus sixteen x one equal to zero और यहाँ से ये कट जाएगा और वाई वन वाली चीज़ रह जाएगी nine y one equal to zero okay तो यहाँ से एक्स वन आ जाता है ज़ीरो और वहाँ से वाई वन आ जाता है ज़ीरो लेकिन अभी भी दोनों जगह से एक एक ही कोऑर्डिनेट निकला है। दूसरा कोऑर्डिनेट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? Put this in the equation of the curve ठीक है ना? सो पुटिंग इसके बाद का काम आप जानते हो वही same point of contact lies on the curve, so it must satisfy the equation of the curve. So putting x comma y equal to x1 y1 in the equation of the curve, okay, we get. तो x की जगह x1 और y की जगह y1 पुट अप करो जरा तो x1 का स्क्वायर by nine plus y one का square by sixteen equal to one. वहाँ पर भी सेम टू सेम यही चीज, we get x one का square by nine plus y one का square by sixteen equal to one. तो यहाँ तो एक्स वन की वैल्यू जीरो पुटअप करो तो ये पूरा पार्ट जीरो हो जाता है, जीरो प्लस वाई वन का square by sixteen equal to one, और वहाँ पे इसकी वैल्यू जीरो पुटअप करो तो ये हो जाता है एक्स वन का स्क्वायर बाय नाइन प्लस वो जीरो हो जाता है इक्वल टू वन। तो यहाँ से यहाँ से वाई वन की वैल्यू आ जाएगी, वही चाहिए, और वहाँ से एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी, क्या आएगी सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, तो वाई वन की वैल्यू बोल दो प्लस ओ माइनस फोर, और यहाँ से क्या आ जाएगी बोलो एक्स वन, एक्स वन का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, तो एक्स वन की वैल्यू क्या हो जाएगी प्लस और माइनस थ्री। ठीक है, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो चाहिए थे अपने को दोनों क्वेश्चंस के मिल गए। इसके तो क्या मिले x one comma y one equal to x one तो जीरो फिक्स है, जीरो कॉमा फोर, दो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट मिले यहाँ पर भी जीरो कॉमा माइनस फोर, और यहाँ पे इसके लिए क्या हो जाएगा x one comma y one equal to यहाँ पे जीरो, ये फिक्स है तो एक्स वन क्या मिला प्लस और माइनस थ्री, तो three comma zero and minus three comma zero. So these are the four answers, पहले पार्ट के दो आंसर्स, दूसरे पार्ट के दो आंसर्स, डन, ये हो गया काम। चलो अब इस, ये तो हो गया पूरा प्रॉपर तरीका इसी से करना है, बट लेट से अगर ये क्वेश्चन का वेटेज कम आ जाता है और दूसरी चीज इस क्वेश्चन का वेटेज कम आ जाता है, दूसरी चीज एमसीक्यू में आ जाता है, तो विदाउट इवन अप्लाइंग डिफरेंशिएशन इस क्वेश्चन का आंसर निकाला जा सकता है। विदाउट अप्लाइंग, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है बेटे सेक्शन में जिसमें डिफरेंशिएशन की जरूरत ही नहीं है एक्चुअली। तो वो कैसे होगा, देखो इलिप्स की इक्वेशन से आप इलिप्स का एक रफ फिगर बनाओ, ठीक है, देखो कैसे, अब इलिप्स का रफ फिगर बनाना आना चाहिए, बोलो इलिप्स का रफ फिगर बनाना आता है, शॉर्ट में बना देता हूं मैं जल्दी से। इस the two D graph, x square के नीचे नाइन है, वाई स्क्वायर के सिक्सटीन, यानी कि ये एक वर्टिकल इलिप्स है जिसका जो मेन एक्सिस है, मेजर एक्सिस, वो वाई एक्सिस है ना। So the equation of the ellipse will be somewhat, मतलब the graph of the ellipse will be somewhat like this, अंदाजन से ऐसे बना सकता हूँ, ठीक है, ठीक है। अब अगर एक्स स्क्वायर के नीचे नाइन है तो इसके वर्टिसेस क्या होंगे, एक्स एक्सिस पे वर्टिसेस क्या होंगे, थ्री और माइनस थ्री, तो ये पॉइंट क्या हो जाएगा थ्री कॉमा जीरो। ये चीज तो इक्वेशन देख के ही सीखी है अपन ने, क्योंकि हमारे सारे एलिप्स स्टैंडर्ड होते हैं जिनका सेंटर ओरिजिन होता है। अगर सेंटर ओरिजिन ना हो तो नहीं बता सकते, जैसे इधर आड़े टेढ़े कहीं पड़े हुए हो, लेकिन हमारे कोर्स में है ही नहीं। इलेवन ट्वेल्थ में आपके सीबीएसई या जितने भी मैथ्स जहाँ पर भी होती है यूज, ऐसे ही इलिप्स हैं और ऐसे ही हाइपरबोलास है जिनका सेंटर जीरो कॉमा जीरो। तो ये वाले पॉइंट्स क्या हो जाएंगे, टेल मी, तो बस just looking at the equation we can find the four vertices, yes और नो, निकाल सकते हो। अब इस एलिप्स पे ऐसे पॉइंट्स ढूंढो जहाँ पे टेंजेंट्स बनाओ तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस बने और पैरेलल टू वाई। तो सरल सा काम है, बच्चा भी बता दे कि sir parallel to X axis वाले टेंजेंट्स यहाँ बनेंगे दो, और पैरेलल टू वाई एक्सिस वाले टेंजेंट्स यहाँ बनेंगे। तो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट क्या है, इसका आंसर हो गया zero comma four and zero comma minus four. इसका आंसर क्या हो गया, पैरेलल टू वाई एक्सिस के minus three comma zero and minus three comma zero. Very easy, ठीक है। तो this will be the short trick कह लो या एमसीक्यू पैटर्न कह लो या फास्ट अप्रोच कह लो, ठीक है। इसमें डिफरेंशिएशन करने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 14 टोटल होमवर्क है बेटा, एक आध क्वेश्चन मैं बता देता हूँ क्योंकि सारे डायरेक्ट क्वेश्चन है अभी है, आज होमवर्क थोड़ा ज्यादा है। जो अच्छे क्वेश्चन है, मतलब जिसमें फुल ऑफ सरप्राइज है, नई नई चीजें, नई नई बातें, वो कल से स्टार्ट होंगे, है ना, आफ्टर फिफ्टींथ, है ना। तो फोर्टीन तक तो आप आज करो, इसमें से एक आध क्वेश्चन मैं उठा लेता हूँ। फोर्टीन में पाँच पार्ट्स हैं, सब में एक ही काम करना है, equation of tangent and normal दोनों निकालनी है, कर्व गिवन है और पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट गिवन है, स्लोप नहीं है सर, डिफरेंशिएशन करो और स्लोप निकालो। लेट्स से कोई भी एक क्वेश्चन उठा लेते हैं अभी के लिए, प्रैक्टिस के लिए, बाकी फिर आप करोगे। बताओ कौन सा उठाऊं जो आपको पसंद हो उसमें से, मतलब फिफ्थ, ओके, पैरामेट्रिक फॉर्म। चलो तो x equal to cos t and y equal to sine t, तो और t equal to pi by, देखो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट भी फिर पैरामीटर की फॉर्म में गिवन होगा, t equal to pi by four, ठीक है। तो आ जाओ, दिस इज द, हम्म, ठीक है, this is the equation of the curve. आपको ये इक्वेशन ऑफ द कर्व है, बिल्कुल ऐसी इक्वेशन ऑफ द कर्व है हमारे पास, पैरामेट्रिक फॉर्म में ऐसी तो मिलती है, कल भी किया था इक्वेशन। सो यहाँ से क्या आएगा, d x by d t, differentiating both side with respect to t, तो कॉस टी का बताओ माइनस साइन टी, एंड इधर से आ जाओ d y by d t equal to cos t. तो हमको ना तो d x by d t चाहिए, हमको ना तो d y by d t, हमको तो d y by d x चाहिए, जिसको हम स्लोप ऑफ टेंजेंट बोलते हैं, ओके। या फिर चलो एक बार d y by d x से निकालो, स्लोप ऑफ टेंजेंट मत लिखो यहाँ पे सीधे सीधे, क्यों, क्योंकि नॉर्मल का भी पूछा है, तो आपने टेंजेंट का ही पहले क्यों निकाला, है ना। तो आप d y by d x निकालो, जनरल सीजिंग, है ना, d y by d x equal to, uh, formula is d y by d t by d x by d t. So it's like cos t minus sin t and it is like minus cot t. अब दो चीजें, slope of tangent, slope of normal. तो स्लोप ऑफ टेंजेंट जिसको मैं शॉर्ट में एम टी लिख दूँ, वो तो सीधा सीधा d y by d x होता है। पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट अज्यूम करना पड़ेगा, नहीं गिवन है, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट गिवन है, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट निकालो पहले, है ना। पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट कैसे निकालें सर हम, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट जिसको अपन एक्स वन वाई वन कह देते हैं एक बार के लिए, वो कैसे निकालते हैं, गिवन हो तो जस्ट लाइक गिवन भी पैरामीटर फॉर्म में, तो देखो कैसे निकालूँगा मैं। एक्स की वैल्यू क्या है, कॉस टी, तो टी क्या है, पाई बाय फोर, तो क्या हो जाएगा ये कॉस पाई बाय फोर, comma y की वैल्यू क्या है? साइन टी और टी क्या है? पाई बाय फोर तो sine pi by four. So this is the point of contact okay बाकी क्वेश्चन में तो और सरल तरीके से गिवन है zero comma one three comma as it is रख देना। अब इसमें पैरामीट्रिक फॉर्म में तो पहले निकालना पड़ेगा। कॉस पाई बाय फोर यानी कि one by root two comma one by root two so this is the point of contact आ जाओ d y by d x d y by d x at the point of contact यानी कि one by root two comma one by root two ठीक है? ये कैसे निकलेगा? माइनस कॉट अच्छा जी, अब देखो ये हमने रख तो दिया, लेकिन हमको तो टी की वैल्यू रखनी थी ना। हमको तो टी की ही वैल्यू रखनी थी। आपने ये लिख दिया, अच्छी बात है, लेकिन टी की तो वैल्यू रखनी थी तो टी तो पाई बाय फोर है तो minus cot pi by four. Cot pi by four क्या होता है? वन माइनस वन। तो ये तो क्या एम टी एम एन भी निकालो लगे हाथ तो ये क्या हो जाता है? Minus one by d y by d x at the point of contact, जो कि क्या है? One by root two comma one by root two. ठीक है? This is equal to minus one by, इसकी वैल्यू निकाली अभी आपने, minus one, that is one. आप ध्यान से देखो ये दोनों का प्रोडक्ट वन आ रहा है, that means हमेशा टेंजेंट एंड नॉर्मल का जो प्रोडक्ट होता है माइनस वन होता है, अभी भी आ रहा है, ना आए तो समझ आना कुछ ना कुछ गलती है। ठीक है, अब यह तो हो गई सर स्लोप निकालने की बात हो गई, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट निकालने की बात हो गई। अब इक्वेशन, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट कैसे निकालूँगा? Y minus y one equal to m t into x minus x one निकालो। So y minus y one यानी कि y minus, what is y one निकाल रखा है आपने, चेक करो, वन बाय रूट टू। पहले से निकालने में फायदा है ना, फिर इधर निकालता एम टी वो भी निकाल रखा है आपने, पुटअप करना है बस अब तो, माइनस वन एक्स माइनस वो भी क्या है one by root two, fine. चलो रूट टू से मल्टीप्लाई करते हैं सबको, तो root two times y minus one, minus one अंदर लेके जाओ, minus x plus minus x minus root two times x, सबको रूट टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ना मैं, minus root two times x और प्लस वन, ठीक है। इसको इधर लेके आओ या उसको उधर ले जाओ, इसको इसको इधर ले आओ, तो it's like root two x plus root two y और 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 इसको भी इधर ले आओ, तो minus two equal to zero. This is the slope of equation of the tangent. और नॉर्मल की निकालो फटाफट, नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। Y minus y one equal to m n into x minus x one. बताओ y minus one by root two और वो क्या निकाला था one, x minus one by root two. चलो इन दोनों को अगेन रूट टू से मल्टीप्लाई करता हूँ सबको, root two y minus one और root two x minus one, minus one minus one cut गए दोनों साइड ही, जीरो हो गए, तो इसको इधर ले आओ, नहीं इसको उधर ले जाओ, तो root two x minus root two y equal to zero, और रूट टू भी उधर ले जाओ फिर तो, है ना, x minus y equal to zero, root two से डिवाइड करा दो। सो ये तो आ गई इक्वेशन ऑफ नॉर्मल मैच हो रही है, और इक्वेशन ऑफ टेंजेंट मैच हो रही है कि कुछ अलग फॉर्म में है। रूट टू को डिवाइड करा दूँ तो x plus y minus root two equal to zero.
डन। तो ये एक पार्ट मैंने करवा दिया आपकी मनपसंद का पैरामेट्रिक फॉर्म का, आपने कहा ये करवाओ, बाकियों में तो और भी पैरामीटर भी नहीं है तो सीधे सीधे पुटअप करना है, कैलकुलेशन छोटी बड़ी हो सकती है ना, उससे डील करना ही पड़ेगा। यहाँ तक करके आओ आराम से, फिर जो स्पेशल टाइप ऑफ नए नए क्वेश्चन है इनोवेटिव कल देखेंगे। Thank you so much for listening to us, have a nice day, keep learning and bye.